नमस्कार, आनंद अमृता सिंचना। आइए शुरू करते हैं। किसी भी बैठने की ध्यान मुद्रा में खुद को सहज बनाइए। अपने हाथों को अपनी पसंद की मुद्रा में अपने घुटनों पर रखिए। सिर, गर्दन और रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें। अपनी आँखों को बंद कर लीजिए और अपने पूरे शरीर को आराम दीजिए। अपनी प्राकृतिक सांस और पेट की गति को ध्यान से देखिए। अपनी सांस लेने की प्रक्रिया पर ध्यान दीजिए। नमस्कार मुद्रा को मुद्रा को अपनाइए और मेरे बाद जाप करिए।
अनेकबाहूदरवक्त्रनेत्रं पश्यामि त्वां सर्वतोऽनन्तरूपं। नान्तं न मध्यं न पुनस्तवादिं पश्यामि विश्वेश्वर विश्वरूपम्।
आइए हम सब मिलकर शुरू करते हैं। ब्लिस साइलेंस को याद करें। सच्चा आनंद एक आंतरिक अनुभव है, एक आंतरिक स्थिति है, एक मौन की स्थिति है। भीतर का मौन आनंद है और आनंद आनंद है। अपने जीवन में बहुत खुशी की घटना को याद करें। इस घटना को याद रखें और आनंद को पहचानें। मौन में आनंद को पहचानो। उपनिषदों का एक निष्कर्ष यह है कि आनंद मौन शुद्ध ना मौन है जब वहाँ है। कोई विचार नहीं, बुद्धि प्रकट नहीं हुई है, भावनाएँ उत्पन्न नहीं हुई हैं, प्राण अभी तक नहीं आए हैं। पहचानो कि मौन पारलौकिक है। यहाँ परे हैं अंतरिक्ष, समय और कारण। मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, स्मृति। स्मरण को स्मरण करो। विचारों के बीच मौन के प्रति जागरूक रहें और मौन में रहें। उपनिषदों का एक और निष्कर्ष यह है कि परमानंद हर जगह है। सृष्टि के सभी के आधार पर चेतना है और भौतिक ब्रह्मांड के आधार पर आनंद ऊर्जा है। अब हम धीरे से अगले चरण पर जाते हैं।
आनंद के जोड़ों में अब हम विरोधों के जोड़ों में आनंद का अनुभव करेंगे। गर्म और ठंडा। रेगिस्तान में चलने जैसी बेहद गर्म स्थिति से गुजरने के अपने अनुभव को याद करें। आप पसीने से तर प्यासे और थके हुए हैं। उस अनुभव में रहो और गर्मी महसूस करो। उस गर्म स्थिति में आनंद को पहचानो। अब इसे छोड़ दें और अपने दिमाग को बेहद ठंडी स्थिति में होने के विपरीत अनुभव में स्थानांतरित करें। एक बर्फीली घुमावदार दिन में आप पतले छोटे कपड़े पहन रहे हैं। आप कांप रहे हैं। स्मरण करें, रिलेट करें और उसमें अपने आप को महसूस करें। इस बेहद ठंडी स्थिति में आनंद को पहचानिए, महसूस करिए। स्वच्छ और अशुद्ध। एक बहुत अच्छी साफ सुथरी जगह, सुंदर बगीचे जैसी बहुत अच्छी साफ जगह में रहने के अपने अनुभव को याद करिए। इस बगीचे की बहुत अच्छी तरह से देखभाल की जाती है। हर जगह सुंदर पेड़ और फूल हैं। आप स्मरण करिए और अत्यधिक स्वच्छता का स्मरण अनुभव करिए। स्वच्छता में आनंद है। अपने दिमाग को बेहद गंदी जगह पर होने के विपरीत अनुभव पर शिफ्ट करें। कल्पना करें कि वह जगह भरी हुई है और हर जगह मक्खियों के साथ कचरा है। यहाँ तक कि बहुत बुरी गंध भी आ रही है। उस अनुभव को याद करके बताएँ। अस्वच्छता में आनंद को पहचानिए। यही हमारा लक्ष्य है। स्मरण करिए, रिलेट करिए। लाइट एंड डार्कनेस। अत्यंत उज्जवल क्षेत्र में होने के अपने अनुभव को याद करें। यह प्रकाश से भरा हुआ है, इसलिए आप अपनी आँखें खुली भी नहीं रख सकते। इस शक्तिशाली चमक को महसूस करिए। प्रकाश में आनंद को पहचानिए।
अब अपने दिमाग को बेहद अंधेरे क्षेत्र में होने के विपरीत अनुभव पर शिफ्ट करें। यह पूरी तरह से अंधेरा है, इसलिए आप कुछ भी नहीं देख सकते हैं। खाली महसूस करिए, शरीर को आराम दीजिए और उस अंधेरे में ही रहिए। अंधेरे में आनंद को पहचानिए, उसका अनुभव लीजिए और उसको महसूस करिए। एक्शन और नॉन एक्शन दोनों में आनंद को पहचानो। परमानंद जी हर जगह हैं। यह सब कुछ व्याप्त है। आनंद क्रिया और गैर क्रिया दोनों में है। मान्यता है कि आनंद विचारों में और कार्यों में होता है और मौन आनंद है। मौन में रहिए, महसूस करिए और मौन की आनंद में जागरूकता का आनंद लीजिए। सभी को प्यार। सर्वोच्च विकास दूसरों के कल्याण के लिए अनासक्त प्रेम निस्वार्थ प्रेम है। आप सभी को प्यार करने के लिए सबसे पहले मजबूत और नापसंद को दूर करना चाहिए। जब आपके पास मजबूत पसंद और नापसंद होते हैं तो यह आपके अहंकार को मजबूत बनाता है। आप स्वार्थी हो जाते हैं। एहसास करें कि यदि आपके पास मजबूत पसंद और नापसंद नहीं है तो आप तत्सत और शांतिपूर्ण रहेंगे। आप किसी भी स्थिति में हमेशा शांत और प्रेमपूर्ण रहेंगे। सब कुछ कारण के लिए होता है। दर्द, पीड़ा और दुख हमें बढ़ने में मदद करेंगे क्योंकि वह विकास के लिए ट्रिगर हैं। वे हमें खुशियों से विकास के लिए ट्रिगर करते हैं। वे हमें खुशियों से सिखाते हैं। उन्हें बड़ा अवसर समझें। भगवत गीता के अनुसार जो कोई भी किसी भी चीज़ के लिए आत्मस्नेह के बिना है, जो अनुकूल परिस्थितियों में नहीं आनंदित करता है और प्रतिकूल लोगों में घृणा करता है, उस व्यक्ति का ज्ञान दृढ़ता से निर्धारित होता है।
वास्तविक विकास की परीक्षा है। यदि आप स्वास्थ्य और बीमारी में, दर्द और दुख और खुशी में, अच्छे और बुरे के चेहरे पर आनंद में रह सकते हैं। क्या आप अपनी सभी समस्या को अवसर में बदल सकते हैं और प्यार कर सकते हैं? समझ और ज्ञान के साथ अनासक्त प्रेम को फैलाइए। आनंद हर जगह फैलाइए। सभी सृष्टि के आधार पर आनंद और खुशी को पहचानिए। धरती पर हर जगह अपने प्यार और देखभाल को फैलाइए। आपके आनंद की वृद्धि का सही परीक्षण बाहरी दुनिया के साथ बातचीत में है। क्या आप दूसरे के साथ आनंद साझा कर सकते हैं? आप सेवा करके ऐसा कर सकते हैं। सेवा आनंद की अभिव्यक्ति है। सेवा में आनंद को पहचानिए और दूसरों की सेवा करिए। आप दूसरों लोगों की सेवा करेंगे, उतना ही आगे बढ़ेंगे। यह आपको उच्च जीवन जीने, चेतना के उच्च स्तर पर और ले जाएगा। मानसिक, भावनात्मक, बौद्धिक और आध्यात्मिक रूप से उनकी मदद करें और उनकी सेवा करें। दूसरों की सेवा करने में आनंद पाएँ। प्रार्थना करें और अपने प्यार को हर जगह फैलाएँ। अपने आसपास हर चीज़ से प्यार करें। चुप्पी की गहराई से संकल्प के रूप में एक सकारात्मक सोच को आगे बढ़ाइए, जो कि कम से कम शब्दों के साथ एक सकारात्मक बयान है। वर्तमान निरंतर तनाव में अपनी मातृभाषा से अधिमानत है। नौ बार संकल्प को दोहराइए और इस मौन के बिस्तर पर उसे फैलने दीजिए। अपने संकल्प को फिर से दोहराइए। मन को बिल्कुल शांत करिए। संकल्प को दोहराइए। धीरे धीरे नमस्कार मुद्रा को अपनाइए।
प्रार्थना को बंद करने का समय आ गया है। नमस्कार मुद्रा को अपनाते हुए सभी लोग मिलकर प्रार्थना का जाप करेंगे। मेरे बाद दोहराइए।
सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।
धीरे से नमस्कार मुद्रा को आराम दीजिए। एक सहज पोजीशन पर आइए। धीरे धीरे अपनी आँखों को खोलिए। अपने आसपास शांति को महसूस करिए और शरीर को आराम दीजिए। धन्यवाद।